चाँद के दर पर जा पहुँचा है आज जमाना, नए जगत से हम भी नाता जोड़ चुके हैं। booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। आज की कहानी है विज्ञान की एक शाखा bionics के बारे में। Aiman दादू को बताती है कि bionics वो विज्ञान है जिसकी मदद से शरीर के कई अंगों की जगह मशीनी अंग लगाए जा सकते हैं। चलिए देखते हैं कैसे। कहानी का शीर्षक है cyborg Dadu. Original story cyborg Dadu by Pratham Books. कहानी लिखी है Lavanya Karthik, चित्रांकन Angshuman Dhar और Arindam Dhar, हिंदी में अनुवाद Rishi Mathur, कहानी का वाचन Asawari Doshi. Aiman को मशीनों से बड़ा लगाव है। उन्हें देखना उसे अच्छा लगता है। वो उनकी तस्वीरें बनाती रहती है और उनके बारे में पढ़ती रहती है। तुम तो मशीन बन गई हो, दादाजी ने कहा। मैं थोड़ी सी मशीन हूँ और थोड़ी इंसान, Aiman बोली। मैं cyborg हूँ दादू। ये cyborg क्या होता है? साइबरनेटिक्स ऑर्गेनिज्म का छोटा रूप है cyborg. इसके मायने है एक ऐसा प्राणी जिसके शरीर के कुछ अंग मशीनी हो और उन्हें वो अपने दिमाग से चला सके। दादू को तो कुछ समझ में नहीं आया। इंसान का दिमाग कृत्रिम या नकली अंगों को कैसे चला सकता है? bionics विज्ञान की वो शाखा है जिसमें वैज्ञानिक शरीर के अलग-अलग अंगों के काम करने के ढंग का अध्ययन करते हैं और फिर ऐसी मशीनें बनाते हैं जो इन अंगों की तरह काम कर सके। फिर जिन लोगों का कोई अंग ठीक से काम नहीं करता, उनके उस अंग को हटाकर या उनका साथ देने के लिए ये मशीनी अंग लगा दिए जाते हैं। Aiman दादू को मानव शरीर का चित्र दिखाती है। कुछ bionic मशीन काफी वर्षों से इस्तेमाल किए जा रहे हैं, उसने कहा। दादू ने इनमें से कुछ के बारे में पहले सुन रखा था। अगर किडनी यानी गुर्दे काम ना कर रहे हो तो डायलिसिस मशीन शरीर में बहते खून को साफ कर देती है। पेसमेकर कमजोर हो चुके दिल को ठीक से खून का संचार करने में मदद करता है। दादू इन सब के बारे में और ज्यादा जानना चाहते हैं।
क्या bionics की मदद से मैं ज्यादा ताकतवर बन सकता हूँ? वो पूछते हैं। क्या इससे मुझे पक्षियों की तरह उड़ने या चीते की तरह दौड़ने में मदद मिल सकती है? नहीं, <laughs> Aiman हंस पड़ती है। लेकिन अगर किसी का हाथ या पैर किसी हादसे में कट जाए तो उसकी जगह bionic हाथ पैर लगाया जा सकता है, जिसे अपने दिमाग से चलाया जा सकता है। अगर मुझे सुनाई देना बंद हो जाए, मेरी आवाज़ चली जाए, आंखों से दिखाई ना दे या मैं स्वाद ना ले पाऊं, दादू सोचने लगते हैं। Aiman के पास इसका जवाब है। bionic कान की मशीन लगाकर दादू अपने पसंदीदा रेडियो कार्यक्रम सुन सकते हैं। bionic वॉइस बॉक्स लगवाकर वो अपने पसंदीदा गीत के साथ सुर में सुर मिलाकर गुनगुना सकते हैं। bionic आंख की मदद से बढ़िया फल चुनकर खरीद सकते हैं। bionic जीभ की मदद से उस फल का स्वाद ले सकते हैं। लेकिन हमारे कुछ अंग अभी ऐसे हैं जिनकी जगह मशीनी अंग नहीं लगाए जा सकते, Aiman ने कहा। वो दादू को बताती है कि इंसान की नाक दस हजार अलग अलग गंध सूंघ सकती है और उनके संकेत दिमाग को भेज सकती है। इतना बढ़िया काम करने वाली मशीन बनने में अभी समय लगेगा। bionics ने पहले ही इंसान के शरीर को बदलना शुरू कर दिया है। हो सकता है कि एक दिन हम सब cyborg बन जाए, Aiman ने कहा। दादू के मन में एक सवाल उठता है। Aiman, क्या तुम्हें नहीं लगता कि मैं तो पहले से ही cyborg हूं? आपको क्या लगता है? नहीं नहीं, दादू cyborg नहीं है। नकली दांत कोई ऐसी मशीन नहीं है जो उनके दिमाग और नसों से जुड़ी है, लेकिन ये दो ऐसे लोग हैं जिन्हें cyborg कह सकते हैं। चलिए देखते हैं कौन है वो। चित्रकार नील हार्बीशॉ बुरी तरह से कलर ब्लाइंडनेस यानी रंग अंधता के शिकार थे। इसे डॉक्टरी भाषा में एक्रोमेटोप्सिया कहते हैं। लेकिन वो अपने दिमाग में लगाए गए एक खास इलेक्ट्रॉनिक एंटीना की मदद से अलग-अलग रंगों को सुनकर पहचान लेते हैं। वो अपने इस एंटीना से इंटरनेट से भी जुड़ सकते हैं। दूसरा उदाहरण, एमिली बोरघार्ड। एमिली बोरघार्ड को मिर्गी के दौरे पड़ते थे। 2013 में डॉक्टरों ने उनके दिमाग में एक छोटा सा कंप्यूटर उपकरण लगा दिया, जिससे उनके लिए भी दूसरे स्वस्थ लोगों की तरह जीना आसान हो गया।
कैसी लगी ये अलग इन्वेंशन से भरी कहानी? तो ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए Booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली दिलचस्प कहानी में। बाय बाय, धन्यवाद।